हेलो हेलो एवरीबॉडी, नमस्कार सभी Alm S electrician लगने वाले साथियों को। तो साथियों, JE MULTIX TECHNO channel पर आपका स्वागत है। तो साथियों, संडे स्पेशल आपके लिए क्या है, आपके सवाल और हमारे जवाब। साथियों, हर संडे को हम ऐसा ही करते हैं। तो साथियों, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज हम सवालों के जवाब देंगे इस वीडियो के माध्यम से। आपके लिए एक telegram का जो ग्रुप होता है वो बना दिया गया है, वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर ले साथियों। तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा साथियों है, यूपी वाली आईटीआई चल सकती है क्या भाई, ये हमसे पूछा गया। तो साथियों, एनसीवीटी जो आईटीआई होती है वो कहीं से भी चल सकती है। नेशनल काउंसिल वोकेशनल ट्रेनिंग होती है, वो देश की एक ही होती है। तो चाहे यूपी से हो, चाहे बिहार से हो, चाहे कर्नाटक से हो, चाहे आंध्र प्रदेश से हो। हाँ, बस ये है कि वो सही होनी चाहिए, नकली और फर्जी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो बनारस वाला पान मुँह में आ जाएगा, ठीक है ना। दूसरा दूसरे कृष्ण कुमार जी लिखते हैं कि बीसीबी के इलेक्ट्रॉनिक्स से चवालीस पॉइंट आठ पाँच नंबर हैं, extra mark, no extra mark, H P नल उनसठ पोस्ट हैं, भाई लगा बैठे हैं जी, हाथ लगाए बैठे हैं। तो साथियों, इलेक्ट्रॉनिक्स की एच वी पिनल की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रीशियन वाले भी एलिजिबल हैं। तो अगर कट ऑफ डाउन रहती है, क्योंकि एच वी पिनल कई साथियों ने नीचे प्रेफरेंस में भर रखा, तो चांसेस ज़्यादा है। एक्सपीरियंस के ढाई नंबर तो मिलेंगे, भीम सिंह पूछ रहे हैं, बिल्कुल मिलेंगे भाई, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बात करते हैं। अब नेक्स्ट पूछ रहे हैं कि इकसठ P W D category handicap में O H any chance for S C. देखिए, एस सी की पोस्ट में इकसठ बहुत काफ़ी नंबर है, आपका सिलेक्शन श्योर। नेक्स्ट है, अपने तो सैंतालीस पॉइंट सात पाँच हैं और ढाई नंबर ऐड करके पचास पॉइंट पाँच है। देख लो गुरुजी, ये लंब बन सकते हैं क्या एस सी में, ठीक है। तो बहुत बहुत चांसेस हैं, पचास पॉइंट दो सात आपका सिलेक्शन श्योर है। यहाँ पर सोनू सिंह कनाडा लिखते हैं कि जनरल में फिफ्टी हैं, क्या सर चांस हैं? तो यहाँ पर अगर जेई का पेपर पहले हो जाता तो आपके चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं, अन्यथा जो जनरल की कट ऑफ रहेगी वो बावन बावन के करीब रहने वाली है साथियों। कृष्ण सोनी जी लिखते हैं छियासठ सवाल सही हैं, चौंसठ पॉइंट तीन पाँच नंबर बने हैं, B C A category, B tech में सतहत्तर नंबर हैं, ठीक है। तो आपने प्रेफरेंस में जो डाल रखा है Alm वगैरह वगैरह, वहाँ आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बी टेक में सतहत्तर नंबर हैं, सत्तर परसेंटेज लिखी होगी तो उसका कोई मैटर नहीं करता, वो साठ परसेंट ही होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपकी B tech eligible, eligible criteria के अंदर आती होगी तो ये नहीं कि आपने सिविल से रखी है तो आपका हो जाएगा। तो ये लाइन आपको लिखने की कोई वैसे आवश्यकता नहीं थी। आगे बढ़ते हैं।
चैनल को नहीं तो चैनल पर सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पर ये साथी लिखते हैं Suresh Kumar ji, B C A category है, I T I electronics mechanic की हुई है, प्लीज़ रिप्लाई। नहीं चलेगी भाई। एच वी पिनल की कट ऑफ कोई अलग नहीं है साथियों। एच वी पिनल की कट ऑफ क्या होती है, जितनी ज़्यादा नंबर होंगे जितनी ज़्यादा प्रेफरेंस भरी जाएंगी, पहले जो ऊपर पर प्रेफरेंस ज़्यादा नंबर वालों की उनको उठा लेंगे, जो बाकी बचेंगे उसमें हो जाएंगे। ठीक है, आपको बार बार समझाने की ज़रूरत नहीं है। मनोज कुमार जी लिखते हैं साठ से ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा जा रही हैं टोटल, बस इतने ऊपर नहीं हो सकते चांस, कितने पोल करवा लो। सही बात है, देखो हज़ार हैं, आपकी बात मान ली, आपके हिसाब से चलते हैं तो, लेकिन एस ए की पोस्ट भी तो छः सौ इक्यासी इक्यासी के करीब है साथियों। बाकी जो बच गए वो तो मारे गए, वो तो Alm ही लगेंगे। नंबर ज़्यादा लेने के बाद भी कुछ पॉइंटों का, यार पॉइंटों का खेल है, नंबर का नहीं है, चौंसठ और पैंसठ का नहीं, चौ पॉइंटों का नंबर है साथियों। पॉइंट से बच्चों का सिलेक्शन डाउन हो जाएगा, एस सी Alm में आ जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट बढ़ते हैं। सर तिरतालीस एस सी में कुछ हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, सिलेक्शन आपके नाइन्टी परसेंट चांस। ठीक है सर, मेरे बी सी बी में तिरपन पॉइंट छः दो पाँच नंबर है, मेरा D H L M H B L M. भाई जहाँ आपकी प्रेफरेंस के हिसाब से, नंबर के हिसाब से आएगी वहाँ आपका हो जाएगा। ठीक है, जब आपकी किस्मत में डी एच लिख रखा है तो डी एच में होगा, एच बी पिनल में तो एच बी पिनल में होगा, और यू एच में तो यू एच में होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। सर मैंने सी ई टी भरते टाइम I T I upload नहीं किया, मगर प्रेफरेंस भरते टाइम मैंने I T I diploma upload कर दिया था, क्या कंपटीशन से बाहर तो नहीं करेंगे? देखिए वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पता लगेगा कि वो जब आपने फॉर्म भरा था Alm का उस टाइम वो लगाना ज़रूरी था। ठीक है, लेकिन जैसे कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। ये हमारे मौसम सहारन जी लिखते हैं, सर ई डब्ल्यू में पचास क्वेश्चन ठीक है, एस ए के लिए कोई चांस या डी एच Alm में? भाई Alm में ही होगा आपका। देखिए वैसे होने को कुछ भी हो सकता है। तो नेक्स्ट बढ़ते हैं। सर आपकी वीडियो का वेट कर रहा था, आप खाना खाऊंगा, प्लीज़ एक बजे वीडियो बनाया करो, एक बजे खाना खाने का टाइम होता है। तो साथ ही वीडियो तो अपलोड करने के बाद आप किसी टाइम भी देख सकते हैं, रात को भी देख सकते हैं, दिन में भी देख सकते हैं। ये आपका प्यार प्रेम है। देखिए खाना खा लीजिए या करिए, वीडियो तो आती रहेंगी, आपके लिए ही वीडियो बनाते हैं। आपकी वीडियो से मैं बहुत मोटिवेट रहता हूँ। Thank you प्रीतम कुमार, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि हमारी वीडियो को आपने इस कदर समझा। खुशीराम जी लिखते हैं thanks sir, बहुत अच्छा लगता है आपकी वीडियो देखना, काफ़ी ऑथेंटिक जानकारी होती है आपकी, thanks for sharing. तो खुशीराम जी हम तो सिर्फ वीडियो बनाते हैं, उसमें प्यार और जान तो आप लोग ही डालते हैं। जब व्यूअर देखने वाले होते हैं तो ही कोई चीज़ हिट होती है और बढ़िया कहलाती है। हम तो सिर्फ अपना प्रयास करते हैं आप लोगों के लिए। तो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद खुशीराम प्रीतम कुमार जी, सभी दर्शक जो हमारे चैनल को देखते हैं। तो साथियों आगे बढ़ते हुए, सर मेरे जनरल में पैंसठ मार्क है, एस सी में हो जाएगा या Alm में होगा? भाई अगर पहली बात तो किसी के पैंसठ पूरे बन नहीं रहे होंगे, ये भी ध्यान रखना, वो पॉइंटों में बन रहे हैं। अब की बार पॉइंटों से बच्चे अप डाउन में जाएंगे, ठीक है। मान लो एक पॉइंट पैंसठ पॉइंट पिचहत्तर बन गए किसी के सपोज, और किसी के पैंसठ पॉइंट पैंतीस हैं, तो वो मान लो लास्ट कैंडिडेट पिचहत्तर वाला लिया गया, ऐसे में पैंतीस वाला रह जाएगा, तो पॉइंटों से अब की बार खेल बिगड़ेगा। तो आप पॉइंट साथ में लिखें अपने नंबर बताते हुए। और एक साथ ही लिखते हैं हेलो एवरीबॉडी नाइस सर, <laughs> ये लाइन इसको अच्छी लगती है। चलो ठीक है भाई, बहुत बहुत धन्यवाद भाई जी। तिरपन बन रहे हैं, बीसीबी में हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, घबराने की कोई बात नहीं। जो भी कैटेगरी में अपने से चार पाँच नंबर ज़्यादा ले रहा है क्वालिफाई से उसका ज़रूर हो जाएगा। सर मैंने इसी से डिप्लोमा किया है, जब एच वी पी की क्वालिफिकेशन के देखते हैं तो वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड डिप्लोमा डिग्री में इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स मांग रखी है, प्लीज़ बताएं इसी में जिसके पास डिप्लोमा है। बिल्कुल हो जाएगा, कोई घबराने की बात नहीं है। अब आपके लिए मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें भी अनदर पोस्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की, आप उसकी भी तैयारी कर लें साथ में, ठीक है। नेक्स्ट है सर, लोकसभा से पहले फाइनल रिजल्ट आ सकता है या लोकसभा के बाद आएगा? तो साथियों, हमारे माननीय श्री मनोहर लाल खट्टर जी मुख्यमंत्री, HSC Bhopal Singh Khatri chairman जी, और कहना है कि लोकसभा से पहले ही ये जो ग्रुप सी के जो एग्ज़ाम दिए गए हैं, जो अभी नौ ग्रुप थे जिनमें चार गुना से कम बच्चे उनको निपटा लिया जाएगा। एग्ज़ाम लोकसभा से पहले ही हो जाएगा, ग्रुप डी की भर्ती भी पहले ही हो जाएगी, ठीक है साथियों। तो हमने ये संडे स्पेशल में कुछ खास कमेंटों को हमने लिया था, जो भाग्यशाली कमेंट कमेंट बहुत सारे आते हैं। साथियों चैनल को आप सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा करें, आप वीडियो देखकर चले जाते हैं, ठीक है। और जो हमने ग्रुप बनाया है वो भी, भी आपके लिए बनाया है। साथियों अभी एक नई शुरुआत करने की कोशिश कर रहे हैं कि जेई का जो एग्ज़ाम होना है, जेई का एग्ज़ाम होना है, उसके अंदर जेई का एग्ज़ाम होना है, उसके लिए हम कुछ मेहनत करेंगे, कुछ क्वेश्चन आपके लिए लेकर आएंगे ताकि आपको कुछ मदद मिल सके। हम तो देखो कुछ मदद ही कर सकते हैं साथियों, आपको जेई लगना है, हम कुछ आपके लिए क्वेश्चन की मदद लेके आएंगे। अगर आपका इंटरेस्ट आप देखें, एक ग्रुप भी बनाएंगे और जो लड़कियां हैं, जो फीमेल कैंडिडेट हैं, जो Alm S A group बाईस से जुड़ी हैं या जेई से, उनके लिए मैं एक अलग से ग्रुप बनाऊंगा और उसमें वो सिर्फ लड़कियां होंगी, ठीक है। और रही बात कॉन्टैक्ट नंबर की साथियों, कॉन्टैक्ट नंबर देने से क्या होता है कि मेरे खुद के पर्सनली काम, ऑफिशियली काम है, मैं वो नहीं कर पाता, क्योंकि फिर नंबर देने के बाद मैं अगर कॉल नहीं उठाऊंगा, रिसीव नहीं करूंगा तो आप नाराज़ हो जाओगे कि सर हमारी कॉल का जवाब नहीं देते, हमारी बातों का जवाब नहीं देते। तो मेरे पास इतना टाइम होता नहीं है साथियों, इसलिए ये चैनल आपको समर्पित है। जब अंधेरा बढ़ गया था जग में, उस टाइम दिए की रोशनी के रूप में ये चैनल की शुरुआत की गई थी पिछली भर्ती में। और इस चैनल का उद्देश्य सिर्फ यही है, आप सभी साथियों को उजागर करना, रास्ते पर अडिग रहे, आपकी भर्ती अच्छी तरीके से हो जाए, आपको सही जानकारी मिले, इधर उधर ना भटकना पड़े। तो इसी के साथ मैं आपसे आपका अपना सर Parveen Sir विदा लेता हूँ। आशा करता हूँ आपको मेरी दी हुई जानकारी अच्छी लगती है और सुकून मिलता है वीडियो देखकर, मुझे बहुत खुशी होती है। भगवान आपको इस 2024 के वर्ष में Alm एस ए इलेक्ट्रीशियन जो भी आप लगना चाहते हो वो आपको लगाए। मेरी दिल से दुआ, और मेरी दिल की दुआ भाई कभी खाली नहीं जाती। पिछली भर्ती में भी बहुत साथी लगे थे और आप जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं आप ज़रूर लगेंगे, मेरी दिल से दुआ है। इसी के साथ जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।